हेलो दोस्तों, सभी को बात करेंगे यहाँ पर srf के बारे में, जिसके आज क्वार्टर फोर के रिजल्ट अनाउंस हो चुके हैं और कंपनी ने जो धमाकेदार परफॉर्मेंस दिखाया है उसको अंडरस्टैंडिंग कर लेते हैं। देखिए क्वार्टरली और ईयरली कितना बढ़िया परफॉर्म किया उस पर ही डिपेंड दोस्तों इस कंपनी का आगे का फ्यूचर रहेगा और वही चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। और आपको बता दूं कि इस कंपनी में इतनी एबिलिटी है कि सभी को wealth Creation कर कर देती है और अब तक इसकी हिस्ट्री भी आप देख सकते हैं। और यहाँ पर जो लोग लंबे समय का निवेश करते हैं तो उनके लिए ये कंपनी मैं आपको बता दूं करोड़ों का भी रिटर्न कमाकर यहाँ पर दे देती है। जितनी आपकी यहाँ पर इन्वेस्टमेंट है ना, उतना ही ज़्यादा wealth Creation ये कंपनी कर कर देती है। जो लोग एक्चुअली पैसा कमाने को आते मार्केट में, वो इस वीडियो को देखिए और वो देखने के बाद उनको ये पता चलेगा कि इस कंपनी में क्यों फ़ायदा है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो अच्छा लगे, मेरे एफर्ट पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करना। देखिए दोस्तों, हम पहले स्टडी करेंगे कंपनी के रिजल्ट को और यहाँ पर जो पहले रिजल्ट देखेंगे, statement of standalone financial result for the quarter ended, ये दोनों भी जो ईयरली एंड क्वार्टरली होते हैं उसको, ये सभी फिगर्स इन करोड़ में है। पहले मैं आपको कंपनी का जो टोटल इनकम है उसके बारे में बताना चाहूँगा, जो ऑपरेशन रेवेन्यू होते हैं और यहाँ पर अदर जो भी चीज़ें मिक्स होती है उन सभी को मिलाकर टोटल रेवेन्यू जनरेट होता है और वही यहाँ पर हम अंडरस्टैंडिंग करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं पिछले साल कंपनी ने जैसे कि 2021 में मार्च महीने में यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कितना, तो यहाँ पर 2139 जो करोड़ों में कमाया था यहाँ पर टोटल इनकम वो बढ़कर देखिए 2808 हो चुका है। तो कंपनी ईयरली बेसिस पर बहुत ही बड़ी तेज़ी दिखा रही है और इस बार कंपनी ने अच्छी तरीके से अपना बिजनेस यहाँ पर कर कर और प्रॉफिट कमा कर ही दिखाया है, ऐसा समझ में आ रहा है। अब यहाँ पर मैंने जो रिजल्ट देखे इसलिए बता दिया। आप यहाँ पर रेवेन्यू देखकर या टोटल जो भी यहाँ पर इनकम होता है उसको देखकर अंदाज़ा नहीं लगता प्रॉफिट का भी, डिडक्ट होने के बाद सभी चीज़ें मैं आपको अभी प्रेजेंट करते रहूँगा। आगे देख लेते हैं। अभी क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर बात करें तो आप यहाँ पर ये भी ऑब्जर्व कर सकते हैं कि पिछले जैसे कि क्वार्टर थ्री की बात करें 2681 करोड़ था, वो बढ़कर यहाँ पर 2800 यहाँ पर हो चुका है। तो कंपनी ने ग्रोथ कर कर दिखा दी, ये समझ में आ रहा है। और देखिए टोटल जो एक्सपेंसेस होते हैं वो इसमें से डिडक्ट होने के बाद कंपनी के पास net profit after the tax आता है, उसको भी यहाँ पर हम पहले स्टडी कर लेते हैं। देख लीजिए, जैसे कि मैं आपको बताना चाहूँगा पिछले साल यहाँ पर कंपनी कमाई थी कितना, तो यहाँ पर 311 करोड़ ओनली, और ये इस बार कितने हो चुके हैं, 500 करोड़ रुपए हो गए हैं। तो आप समझ रहे हैं प्रॉफिट कितना बढ़ा है कंपनी का अच्छी तरीके से। और यहाँ पर कंपनी का देखिए जो जो बोला गया यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको नज़र भी आ जाएगा कि क्वार्टरली बेसिस पर देखिए पिछले क्वार्टर में कंपनी ने कितना कमाया था, तो 403 करोड़ रुपए कमाया था। बोल तो अभी जो क्वार्टर के रिजल्ट आए थे दिसंबर के, और जो अभी मार्च महीने के फिलहाल आए ना ये 500 करोड़। तो आप देख रहे हैं इसमें डिफरेंट 100 करोड़ का है और कंपनी काफ़ी अच्छी तरीके से तेज़ी कर कर यहाँ पर दिखा रही है। प्रॉफिट आफ्टर द टैक्स की बात मैंने अभी की एंड टोटल कंपैरिजन की बात करें, इधर भी कंपनी का सेम सिचुएशन है। कंपनी का ईपीएस भी देखिए काफ़ी तेज़ी से बढ़ चुका है। यहाँ पर आपको नजर आएगा पहले 10 था ईपीएस, वो बढ़कर अभी यहाँ पर आपको नजर आएगा 16 हो चुका है। पिछले क्वार्टर में 13 था, अभी 16 के ऊपर हो चुका है। आप समझ रहे हैं कंपनी कितने अच्छे तरीके से ग्रोथ कर रही है, वो यहाँ पर आपको देखकर पूरी तरीके से समझ में आता ही होगा। अभी रिजल्ट हमने देखे तो एक बात आपको पता चलेगी कि company yearly and quarterly बहुत परफॉर्मेंस बहुत अच्छा कर रही है। अभी मैं आपको इस कंपनी के स्टैंडर्ड रिजल्ट दिखाने के बाद कंसोलिडेटेड रिजल्ट भी दिखाना चाहूँगा, जिससे आपको पता चलेगा कि कंपनी को एक्चुअली नेट प्रॉफिट हो रहा है या नहीं। तो यहाँ पर ये भी देख सकते हैं आप, और कंपनी ने पूरी तरीके से शो किया है पूरी, यहाँ पर आप जानकारी देख लेना कंपनी का नेट प्रॉफिट ये देख सकते हैं। पिछले साल 380 करोड़ था, इस बार 605 करोड़ हो चुका है। और पिछले क्वार्टर में तो यहाँ पर 505 करोड़ था, बोले तो 505 करोड़ था, वो यहाँ पर 605 करोड़ हो चुका है। तो कंपनी ईयरली रहने दो या क्वार्टरली, बहुत परफॉर्मेंस आउटस्टैंडिंग वाला रखती है और इसीलिए मुझे दोस्तों इस कंपनी पर ज़्यादा ही भरोसा है। अब यहाँ पर आपकी मर्जी है, आप यहाँ पर जितनी जानकारी रखते हैं उस हिसाब से सोच सकते हैं, बट मेरा काम है जो मुझे पता है, मेरा काम है आपको पूरी बात बताना। और अब तक आपने स्टडी की हो और आपको जानकारी इस कंपनी के अच्छे से है ना, तो आप सभी जानते हैं। अभी देखिए बोर्ड ऑफ यहाँ पर डायरेक्टर तरफ से कंसिडर किया गया है and recommended nil final dividend बोलकर, तो ये भी बात यहाँ पर देखने को मिली है। अभी यहाँ पर मैं और भी आपके आगे डिटेल दिखाना स्टार्ट कर देता हूँ। यहाँ पर दोस्तों हम कंपनी तरफ से जो ऑफिशियल अनाउंसमेंट होते हैं उसके अंदर देखें तो कंपनी ने डिविडेंड के बारे में नील कहा है, बोले तो यहाँ पर फाइनल डिविडेंड के बारे में अनाउंसमेंट कोई दिखाई नहीं दे रहा है और होने के बाद मैं आपको बता दूंगा, आप ये ज़रूर अंडरस्टैंडिंग कर कर चलना। अभी मैंने जो आपको बताया कि डिविडेंड के बारे में अनाउंसमेंट होने वाला था, बट कुछ भी यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा है, नील यहाँ पर बोलकर बताया गया है। ये बात आपको याद रहनी चाहिए और पता भी होनी चाहिए। और यहाँ पर जिस तरीके से देखेंगे तो आज भी यहाँ पर इसमें पाँच लाख चालीस हज़ार क्वांटिटी खरीद कर निवेशक ने रखी है और लगातार देखिए बाईस सौ यहाँ पर, यहाँ पर सॉरी आपको कहूँगा बाईस सौ चौबीस रुपये का लेवल है ये, इसमें यहाँ पर खरीदारी हो रही है और सत्ताईस सौ सत्तर रुपये तक ये स्टॉक अप ट्रेंड दिखा चुका है और काफ़ी अच्छे तरीके से इसकी वैल्यू भी हमें नज़र आती है। अभी यहाँ पर करेक्शन मार्केट में काफ़ी ज़्यादा चल रहे हैं, तो आप यहाँ पर देखिए आपको स्टॉक आगे जाकर गिरावट में इक्कीस सौ के लेवल पर मिल जाए या नेक्स्ट यहाँ पर दो हज़ार के, तो बिल्कुल आप इसमें खरीदारी करने का मौका मत छोड़ना। ये देखिए कैसा चार्ट पैटर्न इसका, पाँच साल में देख लीजिए पाँच सौ सत्ताईस परसेंट रिटर्न जनरेट करता है और कंपनी में बहुत बड़ी स्ट्रेंथ है पैसे कमा कर देने की। एक तो इसमें प्रमोटर की भी होल्डिंग अच्छी है पचास परसेंट, एफ I S उन्नीस परसेंट है, डी I S भी यहाँ पर आठ परसेंट और पब्लिक भी बीस परसेंट है। और जिस तरीके से मैं बैलेंस शीट की बात बता दूं, इस कंपनी के पास अभी फ़िलहाल यहाँ पर देख सकते हैं कितना सारा रिजर्व है, सात हज़ार चार सौ यहाँ पर साठ करोड़ के करीब का। तो कंपनी बहुत ही बढ़िया है और इसमें कोई शक नहीं है देखिए। और जिस तरीके से हम जितना डिटेल देखते रहे इस कंपनी के बारे में, क्वार्टरली रहने दो, ईयरली रहने दो, जो चाहे वो देख लेना, ये कंपनी बहुत ही पावरफुल है। इसमें पेडेलिक इंडस्ट्री जो है उसके बाद में एस आर ए पे सबसे अच्छा प्लेयर है देखिए। और इसके बाद Aarti industry, Deepak nitrate, solar industry, Gujarat fluorochemical इनके नाम आते हैं। But valuation, good performance, quality बहुत ही ज़बरदस्त है, इसमें कोई यहाँ पर शक नहीं है इस कंपनी के बारे में। मैं बता दूँ आपको, आप इसके मार्केट कैप भी देखेंगे तो sixty five thousand eight hundred sixty nine crore का है। और कंपनी जो केमिकल है उससे यहाँ पर 43 परसेंट रेवेन्यू जनरेट करती है। और इसके पास मैन्युफैक्चरिंग किए जाते हैं स्पेशल केमिकल, यहाँ पर इंटरमीडिएट केमिकल्स के होते हैं, यहाँ पर स्पेशल केमिकल्स है, पैकेजिंग फिल्म्स है, टेक्निकल्स, टेक्सटाइल्स और वेरियस टाइप के ऐसे बिजनेसेस अवेलेबल है। फ्लोरो सॉरी फ्लोरोकेमिकल भी इसके पास बनाया जाता है। इंडिया में दो ही कंपनी ज़्यादा यहाँ पर इस पर काम करती है, गुजरात फ्लोरोकेमिकल यहाँ पर एस आर एफ और नवीन फ्लोरिन केमिकल। तो आई होप मुझे लगता है आप डिटेल समझ चुके हैं और यहाँ पर आप ज़रूर दोस्तों इस कंपनी में कंटिन्यू कर सकते हैं। Thank you so much.